C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का चौबीसवां और आखिरी सबक, ज़िंदगी का जाल, सफ़ा नंबर एक सौ छप्पन। इस सफ़े पर सात मुख्तलिफ़ दायरे बनाए गए हैं, जिनमें गिलहरी, सांप, पेड़ पौधे, पानी, सूरज, घास की तसावीर हैं। एक बड़ा दायरा है जो कि खाली है। अब तक तुमने तकरीबन किताब पूरी पढ़ ली है। तुमने पेड़ पौधे, जानवर, पानी, घर, सवारियाँ और भी कई चीज़ों के बारे में पढ़ लिया। तुमने उनके बारे में ज़रूर गौर व फ़िक्र किया होगा। क्या तुम बता सकते हो कि हम इन चीज़ों के बारे में मालूमात हासिल करने और उन पर गौर व फ़िक्र करने की कोशिश क्यों करते हैं? सफ़ा नंबर एक सौ सत्तानवे। इस सफ़े पर सात मुख्तलिफ़ दायरे हैं, जिनमें परिंदा, चाँद, गाय, चूहा, मिट्टी, घर, हवा की तस्वीर बनी हुई हैं। आओ मालूम करते हैं कि तस्वीर में दिखाई गई चीज़ों से हम कैसे जुड़े हुए हैं। सबसे पहले खाली दायरे में अपनी तस्वीर बनाओ। सफ़ा नंबर एक सौ अट्ठावन। अब अपनी तस्वीर से लकीर खींच खींच कर इन चीज़ों से जोड़ो जो तुम्हें अपने ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी लगती हैं। क्या तुमने अपनी तस्वीर को घर से जोड़ा है? देखिए, घर को किन किन चीज़ों से जोड़ा जा सकता है। सोचो, घर किन चीज़ों से बनता है? लकड़ी जो पेड़ से हासिल होती है, ईंट जो पानी और मिट्टी से बनती है, मिट्टी हमें ज़मीन से मिलती है और पानी हमें नदी, तालाब, कुएँ और बारिश से मिलता है। तुम समझ गए होंगे कि घर को किन तस्वीरों या अल्फाज से जोड़ना है। अब इसी तरह एक एक करके सभी चीज़ों को उनसे वाबस्ता दूसरी चीज़ों से जोड़ो। ये सब करने में हो सकता है कि तुम्हें कुछ और चीज़ों के नाम लिखने की ज़रूरत पड़े। इतना सब करने पर क्या बना? बन गया ना एक बड़ा सा जाल। ये जाल देखकर तुम क्या समझे? तुमने जो जाल बनाया है उसको अपने दोस्तों को दिखाओ और उनका बनाया हुआ जाल भी देखो।
क्या सब एक जैसे हैं? साथियों के साथ इस बात पर गुफ्तगू करो। बच्चों के ज़रिए बनाए हुए जाल उनके माहौल में पाई जाने वाली चीज़ों के बाहमी इन्हिसार की अहमियत को समझने में मावून होंगे। क्लास में इसके बारे में गुफ्तगू करने से उन्हें जाल बनाने में मदद मिलेगी। इसी के साथ 24 असबाक की किताब Aas Pass का आखिरी सबक ज़िंदगी का जाल यहीं ख़त्म होता है। सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्यपुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.